हेलो एवरीवन, अगर आप वही नाश्ता खा खा कर बोर हो गए हैं तो आज हम आलू से बनाएँगे बहुत ही चटपटा नाश्ता, जो बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू से ही बना बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता। चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने पाँच से छः उबले हुए आलू ले लिए हैं। आलू अब क्वांटिटी जो है अपने हिसाब से आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। दोस्तों, अब क्या करेंगे, एक ग्रेटर की मदद से इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। दोस्तों, आप मैश करने की बजाय इसे कद्दूकस ही करें, क्योंकि इससे जो है कोई भी लम्ब्स नहीं रहेंगे और ग्रेट करने से हमें जो है बिल्कुल ही स्मूथ जो है आलू मिलेंगे। अगर हम इनको मैश कर देंगे तो छोटे मोटे चंक्स रह सकते हैं, तो उससे जो हमारी रेसिपी है वो परफेक्ट नहीं बनेगी। इस तरीके से करने से आलू जो है बिल्कुल स्मूथ हो जाएँगे, जो हमारी रेसिपी के लिए बहुत ही परफेक्ट रहेंगे। ये देखिए, हमने सारे आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब क्या करेंगे दोस्तों, एक बाउल में सारे आलूओं को हम ट्रांसफ़र कर देंगे। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप इसको बच्चों को खिलाइए, उनको बहुत मज़ा आएगा। और एक बार आप बनाएँगे ना तो आपसे बच्चे डिमांड करेंगे कि इसी रेसिपी को आप बार-बार बनाइए। और शाम की चाय के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। बहुत ही बेसिक से मसाले यूज़ किए हैं। थोड़ा सा मैंने डाला है धनिया पाउडर। दोस्तों, अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से ओरिगेनो, ये ऑप्शनल है, ये नहीं डालना आपको तो आप पेरी पेरी मसाला या मैगी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है एक कप चावल का आटा। चावल का आटा ना हो आपके पास तो आप कॉर्नफ्लावर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और पानी की मात्रा बिल्कुल भी इसमें यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि आलू में वैसे ही काफ़ी मॉइस्चर होता है और इसीलिए आपको पानी बिल्कुल भी इसमें नहीं डालना है। इसी मॉइस्चर से जो आटा है अच्छे से आपका गूंद जाएगा। और सारे आटे को ऐसे हम समेटते हुए डो के फॉर्म में ले आएँगे। देखिए, ऐसे समेट रहे हैं तो डो के फॉर्म में ये बिल्कुल आ जाएगा और बिल्कुल परफेक्ट जो है हमारा जो डो है बनके तैयार हो जाएगा। पानी की मात्रा बिल्कुल भी मत डालिएगा। ये देखिए, अच्छे से हमने इसको समेट लिया है और इसका जो डो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। इसी तरीके का जो डो है आपको इस रेसिपी के लिए चाहिए। दोस्तों, ये रेसिपी आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हैं, या आप सफ़र वगैरह में जा रहे हो ना तो भी इसको लेके जा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में। ये देखिए, आटा जो है अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट है हमारा डो। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसके हम दो पोर्शंस इस तरीके से कर लेंगे। इस तरीके से इसके दो पोर्शंस आप बना के रख लीजिए और इसी पोर्शन में से छोटे-छोटे पोर्शंस हम बना लेंगे और, और उसके बाद इसको हम, ये देखिए, हाथों से अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे। पहले हाथों को ग्रीस कर लीजिएगा। अब एक छोटा सा पोर्शन ले लीजिए इसमें से और अच्छे से स्लैब में आप इसको ऐसे रोल आउट कर लीजिए। इस तरीके से आप फैलाएंगे ना तो इक्वल जो है हमको जो बॉल्स बनाने हैं इक्वल बिल्कुल बिल्कुल इक्वल शेप इसकी निकल के आएगी। इस तरीके से आप सारी जो कट करके रख लीजिए। दोस्तों, इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं मेरी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये देखिए, इस तरह से हमने इसको बिल्कुल राउंड कर लिया है और इसी तरीके से मैं सारे इसके बना के जो बॉल्स है वो रख लूँगी। ये देखिए, इस तरीके से हम सारे जो बॉल्स हैं मैंने बना के रेडी कर लिए हैं। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर। दोस्तों, आप क्या करेंगे, ऐसा जूसर तो सबके पास होता ही है। इससे हम आज एक बहुत सा यूनिक सा डिज़ाइन देने वाले हैं। पहले इसको हम थोड़ा सा ऑयल से ब्रश से कर लेंगे। अब क्या करेंगे, एक हम इसमें रखेंगे बॉल और उसके ऊपर से थोड़ा सा हम ऑयल लगा लेंगे। और देखिए, हाथों से इसको हम हल्के से प्रेस करेंगे ना, बिल्कुल उंगलियों से ऐसे हल्के से प्रेस करेंगे तो एक आपको बहुत सुंदर इसका डिज़ाइन मिल जाएगा, बिल्कुल यूनिक सा डिज़ाइन मिल जाएगा। तो बच्चों को तो ऐसी अगर अगर आप चीज़ें बना के खिलाएंगे ना तो उनको तो बहुत मज़ा आने वाला है। बच्चे तो चाहते ही हैं कि ऐसे कुछ यूनिक सा उनको बना के खिलाया जाए और बच्चे ऐसा ही नाश्ता खाना जो है पसंद करते हैं। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा जो डिज़ाइन है वो निकल के आ गया है। ये देखिए, इतना ही परफेक्ट बन चुका है ये। अब मैं आपको एक बार और बना के दिखाती हूँ। इसी तरीके से उंगलियों को हल्के से आप प्रेस करते रहिए। थोड़ा सा आप ऑयल लगा लीजिएगा पहले, थोड़ा थोड़ा सा आप इसको प्रेस करेंगे ना तो बहुत ही यूनिक सा डिज़ाइन, बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन जो है वो बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट इसको हम बना लेंगे। ये देखिए, सुंदर सा जो डिज़ाइन है हमारा निकल के आ चुका है। इसी तरीके से मैं सारे जो ऐसे डिज़ाइंस हैं बना के रख लूँगी। इस तरीके के अगर आप डिज़ाइन में यूनिक वे में आप बच्चों को खिलाएंगे ना तो बच्चों को बहुत मज़ा आने वाला है। तो एक बार इस रेसिपी को दोस्तों ट्राई ज़रूर करिएगा। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम करेंगे ऑयल में फ्राई। टेम्परेचर बिल्कुल ठीक है, मीडियम हॉट ऑयल में इसको हम फ्राई करेंगे। सारे इसको जो बाइट्स को हम इसमें डाल देंगे, जो हमने आलू का जो नाश्ता बनाया है। अब दो से तीन मिनट तक इसको हम बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं। आप तीन मिनट बाद देखेंगे ये अपने आप ही तैर के ऊपर आ जाएंगे। थोड़ी देर में देखिएगा आप, ये अपने आप ही तैर के ऊपर आ जाएंगे, पर इस टाइम आप करछी बिल्कुल भी मत लगाइएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये तैर के ऊपर आ चुके हैं। अब एक फोक की हेल्प से या स्पून की हेल्प से इसको हम उलट पुलट करके इसको अच्छे से सेक लेंगे ताकि नीचे से भी अच्छे से ये क्रिस्प हो जाए और सुनहरा होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। तकरीबन चार से पाँच मिनट लगते हैं दोस्तों इसको फ्राई होने में और मीडियम हॉट ऑयल में ही इसको आप फ्राई करिएगा। दोस्तों, ये नाश्ता आप एक बार बना के ज़रूर देखिए, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स को भी ये जो वीडियो है शेयर ज़रूर करिएगा। ये देखिए, अच्छे से जो है हमारे जो आलू है, आलू का जो नाश्ता है अच्छे से फ्राई हो रहा है। दोस्तों, आप इस नाश्ते को क्या नाम देना चाहेंगे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, अच्छे से जो है जो आलू का नाश्ता है हमारा फ्राई हो चुका है। अब सब आलूओं को हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से मैं दूसरा बैच भी फ्राई कर लूँगी और मीडियम हॉट ऑयल में इसको हम दोस्तों फ्राई करेंगे। मीडियम ऑयल में ही इसको हम फ्राई करेंगे।
कि बिल्कुल मीडियम है, आँच हमारी मीडियम है। अब ये देखिए अच्छे से हमारा जो दूसरा बैच है वो भी परफेक्ट फ्राई हो चुका है, इसको भी हम निकाल लेंगे। देखिए इसी तरीके से मैं सारे बना के दोस्तों रख लूँगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना, please like share and subscribe ज़रूर करिएगा। ये देखिए दोस्तों मज़ेदार सा चटपटा नाश्ता जो है बनके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ही क्रिस्पी बना है। देखा आपने, मैं फोक से आपको करके दिखा रही हूँ कितनी ही क्रिस्पी बना है। अंदर बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बना है। आप इसको टोमेटो केचप के साथ या ऐसे भी खाएंगे ना तो बहुत मज़ा आने वाला है। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बनके तैयार होता है। दोस्तों आज मैं इसको सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा।